नमस्कार, मैं विजय कुमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं EXAM की CLUB में और उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, सदन से एक ज़बरदस्त खबर आ रही है आप सभी के लिए, जो कि आपके लिए एक पॉजिटिव न्यूज़ हो सकता है। तो चलिए जल्दी शुरू करते हैं इस सेशन को, लेकिन उसके पहले आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को भी ऑन ज़रूर कर लीजिएगा ताकि इस प्रकार के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए जल्दी शुरू करते हैं आज के इस update के बारे में। सबसे पहला तो update ये है दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, स्वामी आत्मानंद स्कूलों का विलय किया जाएगा शिक्षा विभाग में। जी हाँ, अभी तक जो आत्मानंद चल रहे हैं वो सभी चल रहे हैं, कलेक्टर साहब की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई है, उसके अंडर ये सारे आत्मानंद स्कूल जो है वो संचालित किए जा रहे हैं, जिसमें जितने भी शिक्षक हैं वो सभी या तो फिर कोई प्रतिनियुक्ति पर है या तो फिर संविदा कर्मी हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से इस स्कूल का संचालन किया जा रहा है। लेकिन आज सदन में शिक्षा मंत्री श्री बृजमोहन अग्रवाल जी ने आज ये ऐलान किया है कि बहुत ही जल्द इन सभी स्कूलों को शिक्षा विभाग के द्वारा ओवरटेक किया जाएगा, यानी कि उनके नियंत्रण में लिया जाएगा। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो भी कलेक्टर की जो आ, कमेटी बनी हुई है कलेक्टर की अध्यक्षता में, उसको भी भंग की जाएगी, ठीक है। और अब इसका जो संचालन है वो शिक्षा विभाग स्वयं करेगा। तो ये एक बहुत ही बढ़िया, तो ये एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। आ, हो सकता है इससे संबंधित आपको सरकारी आ, जो वैकेंसीज है वो भी आपको देखने को मिले इंग्लिश मीडियम में एक बार फिर से, जैसा 2019 में हुआ था। तो हो सकता है इन स्कूलों को भी ऐसे ही पोस्ट से भरा जाए, और या फिर हो सकता है कि जो संविदा कर्मी हैं अभी जो उनकी नियमितीकरण भी की जा सकती है, कुछ भी हो सकता है। हालांकि इसके बारे में भी उन्होंने कुछ नहीं कहा है। तो ये ये update था दोस्तों। चलिए इसके बारे में और कुछ update आएगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखते हैं हम लोग स्कूल शिक्षा विभाग की एक खबर है। यहाँ पर आप लोग देखिए, जो एमएलए हैं श्री लालजी सिंह राठौर जी, जो कि धर्मजगढ़ के विधायक हैं, इन्होंने मंत्री जी से पूछा, शिक्षा मंत्री जी से, उन्होंने पूछा कि सहायक प्राध्यापकों के कितने पद रिक्त हैं, कितने हैं ना, इसके विषयवार जानकारी दीजिए। तो इन्होंने बताया, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, विषयवार तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा, लेकिन आप लोग अगर उसे देखना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मैंने उसको डाल दिया हुआ है, उस पीडीएफ को आप जा करके वहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें किस विषय के कितने पोस्ट हैं आप लोग वहाँ पर अच्छे से देख पाएंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर टोटल मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि टोटल कितने पोस्ट हैं आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। टोटल जो पोस्ट हैं इतना स्वीकृत किया गया है पाँच हज़ार तीन सौ पंद्रह पोस्ट, लेकिन इसमें सिर्फ जो रिक्तियाँ हैं यानी कि खाली पद है वो है इक्कीस सौ उनहत्तर यानी दो हज़ार एक सौ उनहत्तर। ये भी बहुत ही ज़्यादा दोस्तों, 2000 से भी ज़्यादा पोस्ट है, मतलब है ना, बहुत अच्छा पोस्ट है और हो सकता है कि इसे बहुत ही जल्द भरा जाएगा, बहुत ही जल्द इसकी नोटिफिकेशन आ सकता है। तो आप सभी इसके लिए तैयारी करते रहिए, चूँकि 2019 में लास्ट टाइम हुआ था मेरे ख्याल से, फिर उसके बाद से और नहीं हुआ है, 3-4 साल हो गए लगभग। तो आप लोग तैयारी करते रहिए। चलिए अब चलते हैं हम लोग स्कूल शिक्षा में। तो स्कूल शिक्षा विभाग में हम लोग देखते हैं यहाँ पर आ, श्री लालजीत सिंह राठिया जी ने ही इनसे सवाल किया कि शिक्षक, सहायक शिक्षक और व्याख्याता कितने कितने पद हैं, इसकी जानकारी दीजिए जिलावार। तो इन्होंने जिलावार जानकारी दिया हुआ है। जिलावार अगर आपको देखना है तो आप टेलीग्राम ग्रुप में देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने पीडीएफ डाला हुआ है, ठीक है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि टोटल मैं आपको बताने वाला हूँ कि कितने कितने पोस्ट हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सहायक शिक्षक के अगर हम लोग देखें, बात करें सहायक शिक्षक की, तो 27,200 पोस्ट हैं दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा खाली है मतलब, है ना। अगर हो सकता है कि इसमें अगर आधे पद को भी अगर भरते भरा जाता है तो भी लगभग लगभग 14,000 पोस्ट आपके पास आएंगे, ठीक है। शिक्षक की अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर 10,676 पोस्ट खाली हैं। अगर इसमें भी अगर आधा भी भर्ती करती है सरकार तो 5,000 तो पोस्ट आएंगे ही आएंगे, और वो भी विषयवार आएंगे इस बार, है ना। तो अच्छे से तैयारी कीजिए। और व्याख्याता की हम लोग बात करें तो ये भी लगभग 9,524 पोस्ट हैं। अगर इसमें भी अगर आधी भर्ती भी की जाती है ना, 2019 से ज़्यादा पोस्ट आ जाएंगे दोस्तों, इसमें लगभग लगभग 4 से 5,000 पोस्ट आ ही जाएंगे, है ना। तो आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए और ज़ोरों शोरों से मतलब यहाँ पर ये अफवाह भी उड़ रही है, है ना, बहुत सारे कि लगभग 30,000 पोस्ट आने वाली हैं। तो हो सकता है 30,000 आए या फिर उससे ज़्यादा भी आ सकता है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कितने पोस्ट खाली हैं, आप लोग खुद ही देख सकते हैं यहाँ पर, है ना, लगभग लगभग 50,000 के करीब, है ना, पचास नहीं कम से कम 45,000 पोस्ट तो खाली ही है। तो अगर सरकार मान लीजिए उसका आधा पोस्ट भी अगर भर्ती है ना, तो कम से कम 20,000 से भी ज़्यादा पोस्ट आएंगे ही आएंगे, है ना। और एक इंटरव्यू में खुद ही कहा है शिक्षा मंत्री जी ने कि मैंने 30,000 से ज़्यादा पोस्ट को अभी अनुमति दी है भरने के लिए करके, है ना। एक बार आप लोगों ने सुना भी होगा, न्यूज़ में बहुत ज़्यादा वायरल भी हुआ था। हालांकि मैंने उसको, मैं उसके ऊपर वीडियो नहीं बना पाया था कुछ काम की वजह से। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे से तैयारी भी कर रहे होंगे, तैयारी करना शुरू भी कर दिया होगा आप सभी ने, है ना। तो आप सभी को बहुत बहुत ऑल the best, बहुत बहुत शुभकामनाएं। और जब भी आए वैकेंसी, आप लोग अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए, जाग जाइए, उठ जाइए और अपने काम पे लग जाइए, है ना। भले 2 घंटा कम सोइए, लेकिन आप अच्छे से तैयारी कीजिए दोस्तों, क्योंकि इस बार अच्छे से अच्छे मतलब कंपटीशन होने वाला है, बहुत ज़बरदस्त कंपटीशन होने वाला है इस बार। क्योंकि उस समय 2019 में ज़्यादा उतना ज़्यादा कंपटीशन नहीं था, क्योंकि उस समय रेगुलर नहीं हुआ था। लेकिन अब सबको समझ में आ गया है, 4 साल हो चुके हैं, रेगुलर हो चुका है ये, ये पोस्ट, है ना, सबको समझ में आ गया है। तो जाहिर सी बात है सभी कोई एकदम भिड़े होंगे तैयारी करने में, आप भी भिड़ जाइए, अच्छे से तैयारी कीजिए। किसी प्रकार को आपको सहायता की ज़रूरत है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं हर संभव आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए मुझे दीजिए विदा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।